अच्छा, good afternoon. So as you all know, as you all know, हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा, टीडीएस, बराबर है, राइट। टीडीएस के अंदर में अब तक के हम लोगों ने क्या पढ़ लिया, एक बार मैं क्विक रिवीजन करवा रहा हूँ, प्लीज फटाफट से देख लेना। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था, सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था, बोलो जल्दी से क्या, कि भैया सेक्शन 197, किसी को अगर लोअर डिडक्शन नो डिडक्शन करना है तो क्या। फिर हमने देखा था सेक्शन 200, जिसके अंदर में हम लोगों ने देखा था what are the due dates of TDS. फिर हमने देखा था 200 ए कि टीडीएस का रिटर्न जो आप भरोगे उसको प्रोसेस कैसे किया जाता है। फिर देखा था 203 सर्टिफिकेट ऑफ टीडीएस, ठीक है। फिर देखा था 198 कि अगर किसी का टीडीएस कटा है तो वो उसके लिए क्रेडिट होगा, वो उसके लिए क्या होगा बेटा, क्रेडिट होगा, राइट, मतलब उसको क्रेडिट बोल के मिलेगा, tax पेबल में से रिड्यूस होगा। फिर हम लोगों ने बात करी थी वो, वो, वो 206 डबल ए पैन का केस, 206 ए बी, अगर किसी ने रिटर्न नहीं भरा तो TDS will be deducted at higher rate. फिर पढ़ा था 206 सीसी एंड 206 सीसीए, ये दोनों सेक्शन सेम ही थे बट टीसीएस से रिलेटेड थे, याद आ रहा है मालिक आपको? यस। फिर हम लोगों ने बात करी थी 194 बी, ठीक है। अब एक बार शॉर्टकट खोलो, शॉर्टकट खोलो। 194 बी किसके लिए था बेटा? विनिंग फ्रॉम लॉटरी दस हजार तीस percent. 194 double B horse races दस हजार तीस परसेंट। 194 बी ए सीधा तीस परसेंट एनी अमाउंट पे, यस। फिर हमने बात करी थी 194 डी, 194 जी, 194 डी द इंश्योरेंस कमीशन पाँच परसेंट दस परसेंट, यस। और 194 जी पंद्रह हजार पाँच परसेंट, हाँ या ना, यस। फिर हमने बात करी थी 194 L A compulsory land acquisition two lakh fifty thousand, कितना परसेंट, टेन परसेंट। फिर हमने बात करी थी 194 50 लाख से ऊपर वन परसेंट। फिर हमने बात करी थी 194 आए, याद है। फिर हमने चिगार वाली सीरीज चालू करी थी, राइट। इन सब के लिए पेयर क्या था, कॉमन, बराबर है। स्पेसिफाइड पर्सन इंडिविजुअल एचयूएफ को टीडीएस तभी डिडक्ट करना है जब प्रीवियस प्रीसीडिंग ईयर में बिजनेस का टर्नओवर एक करोड़ से ऊपर हो और प्रोफेशन का ग्रॉस रिसीट 50 लाख से ऊपर हो, तो आपको क्या करने की जरूरत है, बोले जल्दी से, टीडीएस करने की जरूरत है। फिर हम लोगों ने बात करी थी वो, वो, वो 194 I B personal rent individually HUF द्वारा 50,000 पर मंथ से ऊपर जा रहा है, तो याद आ रहा है क्या तुमको? यस। फिर हमने बात करी थी 193, 193 interest on securities, normal securities 5000, 7.5% 8% वाले जो बॉन्ड है उसके ऊपर 10,000 से अगर ऊपर जा रहा होगा TDS will be at the rate of 10%। फिर हमने बात करती 194 A, interest other than on securities 5000 40,000, yes, normal interest अगर अदर देन सिक्योरिटीज का 5000 के ऊपर जा रहा है या फिर, या फिर बैंक द्वारा जो इंटरेस्ट दिया जा रहा है ये 40,000 से ऊपर दिया जा रहा है या 50,000 से ऊपर दिया जा रहा है सीनियर सिटीजन के केस में, the TDS will be at the rate of 10%। Yes और नो? ठीक है, यहां तक के आई गेस हम लोगों ने लास्ट वीडियो के अंदर में पढ़ा था। से यस, यस। अब बढ़ते हैं आगे। आप जानते हैं पूरे बुक का रिवीजन एंड प्रॉब्लम्स हम लोग सीधे एंड में लेने वाले हैं, इसमें एक साथ बहुत सारा प्रोविजन पढ़ना है। चलो आज का नेक्स्ट सेक्शन चालू हो रहा है, सेक्शन 194 एंड 194 के। ठीक है, ऐसे दो सेक्शन है, पहला सेक्शन है 194, दूसरा सेक्शन है 194 के, दोनों भी टीडीएस ऑन डिविडेंड्स के ऊपर बात कर रहा है और ये dividends by MF, sir MF mutual fund company. ठीक है, थोड़ा इंटरलिंकिंग करके पढ़ेंगे समझ में आएगा। ठीक है, सुनो, लिखना मत, 2 मिनट के लिए होल्ड करना। अगर कंपनी क्या कर रही है बेटा, कभी भी डिविडेंड दे रही है, कभी भी क्या कर रही है बेटा, डिविडेंड दे रही है किसी भी शेयर होल्डर को, yes, who is resident, who is resident, और अगर ये डिविडेंड एक्सीड कर जा रहा है, एनीबॉडी डिविडेंड एक्सीड कर जा रहा है कितने से बेटा, 5000, तो TDS has to be made at the rate of 10%। ये लॉ है जिसमें कोई बदलाव नहीं आया। अब कुछ बातें जो हमको और डिटेल में समझनी है, क्योंकि देख बेटा जब भी तेरे को इंस्टीट्यूट क्वेश्चन देगा ना, ये हमेशा एक ही चीज में बहुत सारी चीज मिक्स करके दे देगा। आई एम श्योर अब तुझे ये समझता है, यस, कि सिर्फ एक ही पार्ट नहीं पढ़ना पड़ता, जब तक तू पूरा पार्ट नहीं पढ़े तेरे को कुछ नहीं समझ में आने वाला। तो सिर्फ रिवीजन लेक्चर करेगा तू, तेरे को क्या दिखेगा, इतना ही दिखेगा। पर हम ये गलती नहीं करेंगे, हम पूरा कंसेप्ट पढ़ेंगे। कंपनी जब डिविडेंड देती है, ठीक है, कंपनी जब डिविडेंड देती है मतलब कंपनी डिविडेंड पे कर रही है, कंपनी के लिए इनकम है या एक्सपेंडिचर है? कंपनी के लिए एक्सपेंडिचर है। पीजीबीपी को कनेक्ट करो, is that expenditure incurred by company debited to PNL allowed as deduction या डिसअलाउड? अलाउ या डिसअलाउ? आपको समझा मैंने क्वेश्चन क्या पूछा? कंपनी के लिए तो ये एक्सपेंडिचर है, कंपनी इसे पीएनएल में डेबिट कर रही है, इज दैट एक्सपेंसेस अलाउ और डिसअलाउ? जल्दी से बताओ, इज दैट डिसअलाउ? क्यों डिसअलाउ?
सर ये कोई एक्सपेंडिचर नहीं है, it is appropriation of profit. हम उसको पीएनएल में डाल के एक्सपेंसेस दिखा रहे हैं, but this is an appropriation of profit. ये डिसअलाउ हो जाएगा while computing, while computing PGBP। अब आप पूछेंगे कि सर डिसअलाउ हुई होने वाला है तो कंपनी डिविडेंड देती ही क्यों है? अगर डिसअलाउ ही होने वाला है तो कंपनी डिविडेंड देती ही क्यों है? कंपनी डिविडेंड डिसअलाउ या अलाउ के मैटर से नहीं देती, डिविडेंड देती है अपने शेयर होल्डर के लिए ताकि वो इन्वेस्टमेंट कर सके। समझ में आई बात? अब आते हैं शेयर होल्डर के एस्पेक्ट में। शेयर होल्डर के लिए राइट, या तो ये आईएफओएस होने वाला है या ये पीजीबीपी होने वाला है। ओनली आईएफओएस होने वाला है। Even if share trading is a regular business, वो आईएफओएस इनकम ही रहेगा। This is held in a case law. Even if it is, uh, you know, share trading is a regular activity, dividend से आने वाला इनकम हमेशा क्या रहेगा? आईएफओएस। आपको याद होगा जब आप आईएफओएस पढ़ते हैं, डिविडेंड के साथ साथ डीम्ड डिविडेंड नाम का भी एक कंसेप्ट आता है। यस, तो क्या ये टीडीएस डीम्ड डिविडेंड पे भी होता है? आपको मेरे सवाल समझा? सवाल फिर से रिपीट कर दूं, डिविडेंड में डीम्ड डिविडेंड नाम का कंसेप्ट भी होता है, ठीक है, आईएफओएस के अंदर में हमें देखने को मिलता है। अब मुझे एक बात समझाइए कि क्या डीम्ड डिविडेंड पे भी ये होता है, हाँ या ना? हाँ या ना? Is TDS also made on deemed dividend under section 222 A, B, C, D, E? Dividend का अगर हम बेस डेफिनेशन ही पढ़ें, dividend includes deemed dividend under section 222 A to E. तो जो टीडीएस भी होता है वो पूरे के पूरे डीम्ड डिविडेंड पे भी होता है। Are you getting the point? क्योंकि डिविडेंड का ही बेसिक डेफिनेशन ये है, डिविडेंड इंक्लूड्स डीम्ड डिविडेंड। अब मुझे बता, मैं तेरे को टीडीएस में सिर्फ इतना पॉइंट पढ़ा दूं, तेरे को कुछ समझ नहीं आएगा। अगर मैं तेरे को इंक्लूसिव पढ़ाऊं तो तेरे दिमाग में बैठेगा कि तीनों एस्पेक्ट हो क्या रहे हैं। तो डिविडेंड में क्या इंक्लूड होगा बोल मेरे बच्चा? डीम्ड डिविडेंड भी इंक्लूड होगा, यस और नो, अंडर सेक्शन 222 ए टू ई। तो अगर कोई भी कंपनी जब शेयर होल्डर को डिविडेंड दे रही है, ये डिविडेंड 5000 से ऊपर जा रहा है तो टीडीएस आएगा एट द रेट ऑफ, बोलो बेटा, 10%। यस, अच्छा ध्यान से सुन, यस, एक सवाल है, कंपनीज एक्ट के हिसाब से dividend can only be paid in cash, ये तुम income tax के हिसाब से बोल रहे हो, कंपनीज एक्ट के हिसाब से तो dividend can only be paid in cash, और हम income tax में डीम्ड करते हैं काइंड में भी अगर कुछ मिलता है तो डिविडेंड। फॉर एग्जांपल लिक्विडेशन में अगर कोई कंपनी और उठा के एसेट दे देती है शेयर होल्डर को, तो वो 222 सी के अंदर में डीम्ड डिविडेंड माना जाता है। यानी हम तो income tax में काइंड वाली चीजों को भी डीम्ड डिविडेंड मान रहे हैं, अरे हाँ या ना, राइट। तो डिविडेंड इज पेड, टीडीएस तभी होता है when dividend is paid by any mode other than cash. मतलब ध्यान से सुनिएगा, टीडीएस कभी भी नहीं लगने वाला if the dividend is paid in any mode other than cash, क्योंकि अंडरस्टैंड करना बहुत लॉजिकली, आप उसे डीम्ड डिविडेंड जरूर मान रहे हैं। लेट्स से 222 सी की अगर मैं स्पेसिफिक बात करूं, डिविडेंड की डेफिनेशन में सब कुछ इंक्लूड होता है, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है। मान लीजिए मैंने शेयर होल्डर को उठा करके बिल्डिंग दे दी, कैसे टीडीएस काटूं? तो इसमें एक एक्सेप्शन रखा गया है कि भैया there will be no TDS if shareholder is individual where dividend is paid by any mode other than cash. Further, no TDS if dividend is paid to LIC, GIC, other insurer. अगर ये डिविडेंड LIC को दिया जा रहा है, that is Life Corporation of India, GIC that is General Insurance Company, या किसी भी अदर इंश्योरेंस कंपनी को दिया जा रहा है, तो इस पे टीडीएस होता नहीं। ऐसा क्यों? क्योंकि insurance one of the investor होते हैं जब आईपीओ लेकर के आते हैं, मैंडेटरी पार्ट पे एग्जम्प्ट किया गया है उन लोगों को। या फिर हम दे रहे हैं किसको बेटा? बिजनेस ट्रस्ट। रुको, मैंने आपको अभी लिखने नहीं बोला है, रुक जाओ, ठीक है। या बिजनेस ट्रस्ट को आप दे रहे हैं, या other person specified, other person specified, तो आपको टीडीएस करने की जरूरत नहीं है। समझ में आ रही बात? चलो इंटरलिंक करो बेटा वापस से। कंपनी डिविडेंड दे रही है किसको बेटा? शेयर होल्डर को। कंपनी के हाथ में क्या ये एक्सपेंडिचर है? यस। पर पीजीबीपी जब कंपनी कंप्यूट करती रहेगी, deduction is not allowed because it's not expenditure, it's appropriation of profit. Share holder को जब भी डिविडेंड मिलता है, ये डिविडेंड पूरा का पूरा टैक्सेबल होता है। कौन से हेड में? IFOS. Even though share trading आपका रेगुलर बिजनेस ही क्यों ना हो, अगर डिविडेंड 5000 से ऊपर जा रहा है, टीडीएस करेंगे at the rate of 10%। Yes और नो? अब यही डिविडेंड नॉन रेसिडेंट को दे दिया तो If paid to share holder who is NR, TDS has to be made under section 195। तो कोई भी पेमेंट जो आप रेसिडेंट को कर रहे हैं, यही पेमेंट उठा के नॉन रेसिडेंट को कर दें, TDS under section 195, TDS under section 195। Are you getting the point? Yes. ये हो गया पहला पॉइंट। अब आते हैं किसके ऊपर, 194 के के ऊपर। किसके ऊपर आते हैं बेटा? 194 के के ऊपर। अब ये 194 के क्या है? Income in respect of units या dividend by mutual fund company. मान लीजिए कोई म्यूचुअल फंड कंपनी है, म्यूचुअल फंड कंपनी अपने शेयर होल्डर को क्या दे रही है? इनकम डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। इनकम डिस्ट्रीब्यूट करना का मतलब क्या होता है? डिविडेंड देना, बराबर है कि नहीं? अगर ये डिविडेंड भी क्या कर जाए बेटा, एक्सीड कर जाए रुपीज 5000 से, तो TDS has to be made at the rate of 10%। बिल्कुल भाई भाई सेक्शन है दोनों भी। यस, अगेन म्यूचुअल फंड के लिए कोई डिडक्शन मिलने वाला नहीं है, लेकिन जो शेयर होल्डर है क्या इसके लिए ये इनकम मानी जाएगी, हाँ या ना? यस और नो? सो यहाँ पे भी किसको दिया जा रहा है? अगर रेसिडेंट को दिया जा रहा है। बताइए, if paid to non resident, if paid to non resident, TDS will be made under section 195। Is that done? लिखो, no TDS if nature of income is capital gain. ठीक है, सुनो ना, रजिस्टर में सिर्फ दोनों लिखना चाह रहे हो क्या? क्योंकि मेरे हिसाब से सिर्फ 194 लिखना है रजिस्टर में, बाकी 194 के आपने शॉर्टकट में लिख देना चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये करना चाहिए, बट अगर आप फटफट लिख सकते हैं तो लिख लीजिए।
Is that done? कभी तो हाँ बोलो। लो जी, मेरी हैंडराइटिंग सुधर गई है। Is that done? चलो मैं नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर जा रहा हूं, which is important from exam point of view, 194C। जाने से पहले प्लीज शॉर्टकट में जाइए, प्लीज शॉर्टकट में जाइए, वहां पे लिखिए 194 डिविडेंड 5000 5%, सॉरी 10%। उसी के नीचे 194 के dividend by MF 5000 10%। Is that done? Oh my God. 194 C, C for contract. चलिए कितना याद आता है पहले फटाक से याद करके देखो। कॉन्ट्रैक्ट अगर है तो, कॉन्ट्रैक्ट अगर है तो individual payment must exceed 30,000, aggregate payment in a year exceed 1 lakh, तो टीडीएस हो गया। अगर पेई इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो 1%, अदर है तो 2%। यहां तक के याद आ रहा है सभी को? ठीक है। अच्छा अब ध्यान से सुनना, अगर कोई भी स्पेसिफाइड पर्सन, ओ हो हो कहीं पढ़ा पढ़ा सा वर्ड लगता है, Refer common point. Specified person मतलब इंडिविजुअल या एचयूएफ तभी टीडीएस डिडक्ट करेगा जब बिजनेस का टर्नओवर 1 करोड़ के ऊपर या प्रोफेशनल की ग्रॉस रिसीट 50 लाख से ऊपर एंड करंट ईयर में जो पेमेंट है वो प्रिस्क्राइब लिमिट से ऊपर जाना चाहिए। तो स्पेसिफाइड पर्सन कभी भी किसको दे रहा है? रेसिडेंट को दे रहा है पेमेंट फॉर पहला कॉन्ट्रैक्ट, दूसरा सब कॉन्ट्रैक्ट, तीसरा वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट कर रहे हैं, सब कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट कर रहे हैं, या फिर आप वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट कर रहे हैं और ये पेमेंट एक्सीड करता है सिंगल पे 30,000 पर एनम, एग्रीगेट पे, सॉरी, सिंगल पे 30,000, एग्रीगेट पे 1 लाख per annum, TDS if the payee is individual या HUF 1%, others होगा तो 2%, अदर्स होगा तो 2%। बराबर है। चलिए ध्यान से सुनिए, नो टीडीएस। सेक्शन 194 सी में आपको टीडीएस करने की जरूरत नहीं if contract is of personal nature. Do you agree? अगर कॉन्ट्रैक्ट पर्सनल नेचर का है तो आपको 194 सी में टीडीएस डिडक्ट नहीं करना है। वेट अ मोमेंट, क्या पर्सनल पेमेंट पे टीडीएस ही डिडक्ट नहीं करना है या 194 सी में नहीं करना है? इसके लिए एक सेपरेट सेक्शन आया था 194 एम। यस, तो जो पर्सनल पेमेंट है वो 194 सी में कवर नहीं होते, पर पर्सनल पेमेंट जो है वो 194 एम में कवर होते हैं। तो ब्रैकेट में हम यहाँ पे लिखेंगे covered in section 194 M, covered in section 194 M. तो पहला, अगर कॉन्ट्रैक्ट पर्सनल नेचर का है, राइट, तो इस पे आपका टीडीएस होने वाला नहीं है। If Paid to non resident, no TDS under section 194C but covered under section 195. Do you agree? Yes. अच्छा जी, इसमें एक प्रोविजन है जो आपको इंस्टीट्यूट बहुत बार पूछता है, वो है बताइए पेमेंट अगर एक ऐसा एडजस्टमेंट दिया पीजीबीपी में तो आप क्या करेंगे, जरा समझिए, क्योंकि ये एडजस्टमेंट आपसे टोटल इनकम के क्वेश्चन में दो बार पूछा गया है, ध्यान से सुनिएगा। A payment is made to contractor in cash rupees 32,000 but no TDS is deducted on the same as he was having only 6 truck. फिर से सुनिए लाइन को। A payment is made to contractor 32,000 in cash but no TDS is deducted because he was having only 6 truck. अब आपको नहीं लगता यहाँ पे दो प्रोविजन मिक्स हो रही है? पहला प्रोविजन कैश पेमेंट 40A3, यस, पीजीबीपी में 40A3 नाम का एक सेक्शन है जो कहता है गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी को 35,000 रुपीस तक का पेमेंट अलाउड है, सी एस। तो हम वहाँ पे तो डिसअलाउंस नहीं फेस कर रहे। दूसरा पॉइंट, अब इसने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया 32,000 पे करने के बावजूद भी, क्या डिसअलाउंस अट्रैक्ट होगा? 30%, 40A IA disallowance होगा या नहीं होगा? हाँ या ना? 40A3 में डिसअलाउंस नहीं होगा, पर 40A IA में डिसअलाउंस होगा क्या? यस और no? How many people से यस? हाथ उठाओ जल्दी से, हाथ उठाओ। How many people से यस? अच्छा, how many people से नो? जिनने हाथ नहीं उठाए उनके काम बिजी है, उनके हाथ किधर है? मैं फिर एक बार सवाल बोलूं, सवाल सुन। Vijay Sarda made a payment of 32,000 to a good transport agency. Suppose all condition of specified person is satisfied, बराबर है, but Vijay has not deducted TDS. अब 40A3 में विजय का डिसअलाउंस होने वाला नहीं, क्योंकि 35,000 तक के कैश पेमेंट अलाउड है, पर विजय ने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया तो 40A IA में डिसअलाउंस तो होता ही होता है। अरे हाँ या ना, तो वो होगा या नहीं होगा? वो होगा या नहीं होगा? एंड आंसर इज नहीं होगा, क्योंकि 194C में एक बात लिखी हुई है, अगर आप गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाले को पेमेंट करते हैं जिसके पास लेस देन 10 गुड्स व्हीकल है, एंड अगर वो पैन नंबर प्रोवाइड कर देता है तो टीडीएस करने की जरूरत नहीं है। तो जब टीडीएस की जरूरत नहीं है तो डिसअलाउंस अट्रैक्ट नहीं हो सकता। समझ में आया? पेमेंट टू, अच्छा कई लोगों की तो अभी आँख खुली, अच्छा ऐसा भी था कि 194C में, हम्म, हम्म।
Payment to GTA, payment to GTA who owns less than 10 goods carriage or its subcontractor who provides PAN, no TDS is required. No TDS is required. Section 194 C subsection 6. Is that done? अच्छा बताइए, सेल ऑफ गुड भी तो एक कॉन्ट्रैक्ट है, सेल ऑफ गुड भी तो एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्या सेल ऑफ गुड्स के ऊपर टीडीएस यहां आएगा या कोई और सेक्शन है? 194 Q, no TDS on sale of, बोलो बेटा, goods, it is covered under section 194 Q. तो 194 सी में सेल ऑफ गुड्स के ऊपर कोई टीडीएस नहीं है। Is that done? अच्छा जी, से यस। चलो 194 सी, कोई भी स्पेसिफाइड पर्सन रेसिडेंट को कॉन्ट्रैक्ट, सब कॉन्ट्रैक्ट या वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए पेमेंट करता है, सिंगल पेमेंट एक्सीड करता है 30,000 से या एग्रीगेट पेमेंट एक्सीड करता है 1 लाख रुपीस से, तो टीडीएस होगा एट द रेट ऑफ 1%, अदर्स के लिए कितना होगा बेटा? 2%। यस, इन केस में टीडीएस होने वाला नहीं है। अच्छा जी sir, sir what do you mean by works contract?
Works contract A B C D का मैन्युफैक्चरिंग, इसको ऐसे याद रख सकते हो, ए बी सी डी का मैन्युफैक्चरिंग। ये डेफिनेशन काम की चीज है, याद रखने वाली चीज है, ठीक है। ये डेफिनेशन काम की चीज है। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में क्या आता है? पहला सवाल, क्या वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पे टीडीएस आता है? यस। ए मतलब क्या? Advertisement contract, advertisement contract. B मतलब क्या? ब्रॉडकास्टिंग, टेलीकास्टिंग। सी का मतलब क्या? केटरिंग। डी का मतलब क्या? कैरेज ऑफ गुड्स। यहां का बस डी यूज किया राइम करने के लिए। In any mode other than railway, carriage of goods in any mode other than railway. Manufacturing, ये वो लाइन है जिसके ऊपर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। Manufacturing of goods as per specification of payer where material is supplied by payer or his related person. Manufacturing goods as per the specification of payer where material is supplied by payer or his relative. अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा 194 सी में सेल का कॉन्ट्रैक्ट नहीं आता। Do you agree? Yes. अब ध्यान से सुनना, इसके ऊपर ये जो लास्ट लाइन है ना जिसके लिए मैंने आपको पूरा डेफिनेशन पढ़ाया, नहीं तो शायद फास्ट ट्रैक में पढ़ा भी नहीं, इसके ऊपर सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं आज तक के इंस्टीट्यूट द्वारा। अब ध्यान से सुनो, होता क्या है, मान लो एकत्वम अकेडमी ने, एकत्वम अकेडमी ने ना लेट से लालजी भाई को टी शर्ट प्रिंटिंग का ऑर्डर दिया, बराबर है। एकत्वम अकेडमी ने लेट से लालजी भाई को टी शर्ट प्रिंटिंग का एक कॉन्ट्रैक्ट दिया कि भैया हमारे पास सर्टन नंबर ऑफ स्टूडेंट है, इतने आप टी शर्ट प्रिंट कर दीजिए, बराबर है। ये कॉन्ट्रैक्ट देते वक्त हमने मटेरियल भी सप्लाई किया, क्या प्रोवाइड किया हमने? मटेरियल भी सप्लाई किया। इस केस में टीडीएस आएगा, क्योंकि यहाँ पे टेक्निकली लालजी भाई को जो कॉन्ट्रैक्ट है ये सिर्फ जॉब कॉन्ट्रैक्ट है, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। समझ में आ रही बात? यहाँ पे मटेरियल भी मैंने दे दिया, मटेरियल उससे बाय नहीं किया, मैंने मटेरियल भी प्रोवाइड कर दिया, यानी टेक्निकली मैं सिर्फ उसको जॉब वर्क दे रहा हूं कि भैया हमने जो लिखा इधर लोगो प्रिंट कर दे, पीछे हमारा एक यू नो, अ, स्लोगन या समथिंग कुछ डाल दे, राइट, सीए हूं काफी है, ऐसा कुछ लोगो डाल दे। अब अंडरस्टैंड करना, यहाँ पे मटेरियल भी क्योंकि हमने प्रोवाइड कर दिया, TDS has to be made under section 194 C. अब होता क्या था, जब ये प्रोविजन लेकर के आया, जब क्या आया, ये प्रोविजन लेकर के आया, तो यू नो लोगों ने tax अवॉइड करना चालू किया। अब क्या होता था, मान करके चलो विजय है who is a partner to Ekatvam, बराबर है। अब ये क्या कर दे रहा है, on behalf of Ekatvam, on behalf of Ekatvam वो लालजी को क्या प्रोवाइड कर देता है, ही प्रोवाइड क्लॉथ। अब देखो लोग टीडीएस अवॉइड करने के लिए क्या करते थे, खुद क्लॉथ नहीं देते थे, अपने related person, partner to Ekatvam is a related person to Ekatvam, वो अपने रिलेटेड पर्सन से क्या करवा देते थे, वो करवा देते थे। अब जैसे एक बात मैं आपको बताता हूँ, मेरा एक होम ब्रांड है पुत्रा, इफ यू डोंट नो, मेरा खुद का एक ब्रांड है कपड़ों का, पुत्रा, यस, जिसके अंदर में मैं सिर्फ लड़कों के फॉर्मल शर्ट्स बनाता हूँ। ऐसा, हाँ मतलब ऐसा है, सच्ची में है। रुको थोड़ा एडवर्टीजमेंट कर देता हूँ, मार्केटिंग बोल दो आप। ये देखो पुत्रा मेंसवेयर, बराबर है, ये, अ, मतलब राइट, एज ऑफ नाउ हम सिर्फ लड़कों के फॉर्मल शर्ट्स में एंटर करे हुए हैं, राइट, जो आर्टिकलशिप में जाते हैं बच्चे, जो प्रोफेशनल बन जाते हैं, ये सुनो, इसको कनेक्टेड बिजनेस कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, connected business, right. Forward and backward integration में से ये है फॉरवर्ड इंटीग्रेशन। ओ, तो अब समझो ये मेरा ब्रांड है पुत्रा, बराबर है, राइट। सो टेक्निकली मैं इसमें एज अ शार्क वर्क कर रहा हूं, वेयर माई फाइनेंस इज इन्वॉल्व। अब समझिए एकत्वम क्या करेगा, एकत्वम सीधा सीधा विजय को बोलेगा तेरा खुद का ब्रांड है, एक काम कर वहां पे कपड़ा प्रोवाइड करवा सस्ते में, क्योंकि ये कॉस्ट बचाएगा किसी भी कंपनी के। अंडरस्टैंड करना इसको बहुत प्रैक्टिकली, राइट। अब मैंने क्या किया, मैंने कपड़ा भेज दिया किसको, लालजी को, ऑन बिहाफ ऑफ एकत्वम। क्या इस पे टीडीएस होना चाहिए? वर्ड वापस पढ़िए, और हिज रिलेटेड पर्सन, तो क्या इस पे भी टीडीएस आएगा? यस। अब एक और सिचुएशन समझते हैं। मान लीजिए एकत्वम ने एक कॉन्ट्रैक्ट दिया to let's say Lalji, but no material is provided, No material is provided by Ekatvam और रिलेटेड पर्सन, अब बताइए टीडीएस होना चाहिए क्या? द आंसर इज नो, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट किसका कॉन्ट्रैक्ट हो गया? परचेस। ये कॉन्ट्रैक्ट किसका कॉन्ट्रैक्ट हो गया? परचेस। टेक्निकली अब मैं उससे टी शर्ट ही परचेस कर रहा हूँ, यस और नो। अगर ये प्योर वर्क्स है, दैट इज जॉब कॉन्ट्रैक्ट, तो टीडीएस है अंडर सेक्शन 194 सी। अगर ये परचेस कॉन्ट्रैक्ट है तो वो 194 सी में नहीं आ सकता। समझ में आई बात? इंस्टीट्यूट आपको यहीं घुमाता है हर बार। तो मटेरियल अगर आपने या आपके रिलेटेड पर्सन ने दिया है तो ही 194 सी में टीडीएस आएगा, नहीं तो 194 सी में टीडीएस आने वाला नहीं है। फिर वो 194 क्यू में जा सकता है, फिर वो 194 क्यू में जा सकता है। Are you getting the point? लिखना चाहते हो लिखो। सर तो फिर सबको एक एक शर्ट फ्री दे दो। तुम्हारी लाइकी जो है ना वो पूरी इंडस्ट्री होल्ड करने की है। तुम एक एक चीज मांग करके ना अपने आप को डिग्रेड मत करो। समझ में आ रही बात? सर अच्छा बहाना था, बहाना नहीं, सच बता रहा हूं, बहाना नहीं, सच बता रहा हूं, है ना। एक अच्छी चीज बताऊं, मतलब थोड़ा सा, आपने कभी एक वर्ड सुना होगा कृपा, बराबर है? आपने कभी एक वर्ड सुना होगा कृपा, आपने बोला भगवान की कृपा है। ये कृपा को अगर आप दो वर्ड में तोड़ो ना तो एक बहुत प्यारा मीनिंग निकलता है। क्रू मतलब कर और पा मतलब पा। तो थोड़ी सी मेहनत कर और खुद से पा। समझ में आ रही बात? तो थोड़ी सी मेहनत कर और खुद से पा, कृपा। तो आदमी कृपा वर्ड इसलिए यूज करता है कि मैं थोड़ा सा काम कर रहा हूं, थोड़ा सा भगवान गुड लक दे रहा है, इसलिए प्रभु की कृपा चल रही है। That's how this is used. वाह सर, आपने मेरी बंद होती आँखों को खोल दिया। चलो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कंसेप्ट समझ में आया मालिक? से यश, बैठ जा बैठ जा, अभी अपन इंटर में हैं, हाँ TDS has to be made. अब ये आप प्रूव कैसे करोगे? अंडरस्टैंड, रिलेटेड पर्सन के थ्रू दिलवाना, उसके लिए आपको कोई फॉर्मल अग्रीमेंट की जरूरत नहीं पड़ती ना, यस और नो। और दूसरी बात, मान लो अगर टीडीएस काट भी लिया तो कुछ गलत तो किया नहीं, सामने वाले को तो वैसे भी क्रेडिट मिल रहा है, तो कोई इतना क्वेश्चन नहीं करता फिर टीडीएस के प्रोविजन पे। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग इस पे टीडीएस होगा, मतलब even though Lalji purchase from Putra, TDS होगा। साल का। अच्छा, अब सुनना, अब सुनना, देखिए कई बार हम एक ऐसा जॉब कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, कई बार हम एक ऐसा जॉब कॉन्ट्रैक्ट देते हैं जिसके अंदर में क्या आ जाता है, लेट्स से मटेरियल का कॉस्ट भी आ जाता है। तो TDS has to be made on whole invoice value और excluding the value of material. TDS किस पे होगा? TDS on invoice value. Understand, TDS shall be made on the value excluding the value of material if material value is separately shown in invoice. अगर मटेरियल की वैल्यू इनवॉइस में सेपरेटली शोन नहीं है तो ऑन द होल वैल्यू, वही जीएसटी जैसा। Is that done? So that was 194C. Let's have a quick revision.
194 सी कहता है अगर कोई भी स्पेसिफाइड पर्सन किसी भी रेसिडेंट को कॉन्ट्रैक्ट, सब कॉन्ट्रैक्ट या वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए पेमेंट करता है, single payment exceed 30,000, aggregate payment exceed 1 lakh, तो टीडीएस 1% या 2% के हिसाब से आएगा। हालांकि इस सेक्शन में टीडीएस नहीं आ सकता अगर ये पर्सनल नेचर का है, अगर ये सेल से रिलेटेड है, अगर ये एनआर को पे किया है या गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी को दिया हुआ है या उसके सब कॉन्ट्रैक्ट का है जिसमें सामने वाला पैन प्रोवाइड कर देता है and hold less than 10 goods vehicle. Clear है मालिक? फिर हमने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का डेफिनेशन देखा जिसके लास्ट वाले कंटेंट पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है। So let's be practical and exam oriented. Last वाला कंटेंट इंपॉर्टेंट है। लास्ट वाले में टीडीएस तभी आएगा जब हम लोग मटेरियल भी साथ साथ में क्या कर रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं। समझ में आ रही है बात? अगर हम मटेरियल प्रोवाइड नहीं कर रहे, हमारा रिलेटेड पर्सन प्रोवाइड नहीं कर रहा, तो फिर हम लोग उसके ऊपर टीडीएस डिडक्ट करने वाले नहीं है। ठीक है, चलो अब हम लोग ने चिगार पढ़ना था, C H I G A R. Have we done with C, have we done with I, have we done with A, yes और नो? अब हमें क्या पढ़ना चाहिए? जे। अब हमें क्या पढ़ना चाहिए? जे। सेक्शन 194 जे प्रोफेशनल। सेक्शन 194 जे किसके लिए बेटा? प्रोफेशनल। अच्छा जी सर, सर सर एक बात बताइए, क्या इसमें सिर्फ प्रोफेशनल कवर हो रहे हैं कि कोई और भी कवर होते हैं? आपने शॉर्टकट नहीं लिखा रहा है शायद, राइट? एक मिनट, शॉर्टकट में भी जाऊं, मैं लिखा रहा हूँ। 194 सी कॉन्ट्रैक्ट, शॉर्टकट में जाओ लिखो 194 सी कॉन्ट्रैक्ट 30,000 oblique 1 lakh per annum, 30,000 oblique 1 lakh per annum, TDS में लिखिए 1 ऑब्लिक 2% और लास्ट में लिखिए रेफर अहेड। यस और नो? ठीक है, चलो आ जाओ 194 जे, 194 जे प्रोफेशन। अगर कोई स्पेसिफाइड पर्सन, लिखना है आगे आके, किसी भी रेसिडेंट को पे कर रहा है, कौन सा sir? Fees for professional services Fees for technical services, royalty, non compete fees या फिर रेम्यूनरेशन टू डायरेक्टर, याद आ रहा है ना, या फिर remuneration to director. Yes, understand. Fees for professional services 30,000, fees for technical services 30,000, royalty 30,000, non-compete fees 30,000, directors remuneration any amount, TDS anyone, professional service के लिए, प्रोफेशनल सर्विस के लिए 10%, fees for technical services 2%, royalty on films 2%, other royalty 10%, non-compete fees 10%, directors remuneration 10%. लो जी सर, वन टेबल ऑल टीडीएस। चलो एक और लिख लो, नहीं अब तो तुम लिख ही लो। याद है इसके अंदर में एक और चीज कवर होती, कॉल सेंटर 2%। Is this done? Hmm. Notes. Point number 1, no TDS if paid for, बोलो बेटा, personal purpose. It will be covered under section 194M.
If paid to NR, TDS under section 195. Is that done? Professional means person covered under section 44 double A. 44 double A के अंदर में प्रोफेशनल कवर किया गया है, तो वहाँ से हम लोग देखेंगे। अब ध्यान से सुनिए सेक्शन क्या कहता है। सेक्शन कहता है अगर कोई भी स्पेसिफाइड पर्सन, स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब refer common point, yes refer common point, अगर ये क्या करता है, चलो सुनो ना और डीप में चलते हैं। स्पेसिफाइड पर्सन पेमेंट कर रहा है मतलब उसके लिए एक्सपेंडिचर है। इस fees for professional services debited to PNL allowed as deduction, यानी इसके लिए ये allowed as deduction. Royalty packer fees for technical services, is it allowed as deduction? Yes. Royalty payment debited to PNL, is it allowed as deduction? Yes. Non compete fees paid, is it allowed as deduction? Remuneration paid to director, is it allowed as deduction? Yes. तो इनके लिए ये अलाउ होगा एज एक्सपेंसेस वाइल कंप्यूटिंग, बोल बेटा पीजीबीपी, सब कुछ इंटरलिंक कर दे। अब तू समझ चुका है इंस्टीट्यूट सिर्फ प्रोविजन नहीं, सब एक साथ पूछता है, सब समझने का एक साथ। जिसको मिल रहा है, जिसको मिल रहा है उसके लिए या तो पीजीबीपी या तो आईएफओएस। जिसको मिल रहा है उसके लिए पीजीबीपी आईएफओएस, जो दे रहा है it is allowed as deduction, सबके सब बिजनेस एक्सपेंडिचर माने जाएँगे। यस और नो? सबके लिए लिमिट है 30,000 पेमेंट पर एनम, राइट? 30,000 के पर एनम के पेमेंट है। सिर्फ डायरेक्टर सिटिंग फीस ऐसी है कि एक रुपए से इसके ऊपर टीडीएस चालू हो जाएगा। 2% का टीडीएस है रॉयल्टी ऑन फिल्म्स के ऊपर, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज के ऊपर और कॉल सेंटर के ऊपर। बाकी सब के ऊपर कितना परसेंट है? 10%। क्लियर है मालिक? यस। पर्सनल सर्विसेज कहाँ कवर होगी? 194M। पर्सनल सर्विसेज कहाँ कवर होगी? 194M। क्लियर है मालिक? चलो शॉर्टकट में जाओ।
Is that done? चलो 194J, प्रोफेशनल और टेक्निकल पेमेंट, प्रोफेशनल और टेक्निकल पेमेंट 30,000, 30,000, two oblique ten percent, two oblique ten percent. Last column में लिख दीजिए रिफर अहेड, लास्ट कॉलम में लिखिए रिफर अहेड। भाई जी डन है bro? C H I J A R, C खत्म, आई खत्म, जे खत्म, ए खत्म, क्लियर है? एच, सेक्शन 194 एच, कमीशन ऑब्लिक ब्रोकरेज, कमीशन ऑब्लिक ब्रोकरेज। अगर कोई भी स्पेसिफाइड पर्सन पे कर रहा है कमीशन और ब्रोकरेज टू रेसिडेंट, स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब रिफर कॉमन पॉइंट, हाँ या ना? स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब रिफर कॉमन पॉइंट, इंडिविजुअल या एचयूएफ तभी टीडीएस डिडक्ट करेंगे। चलो रिपीट करो मेरे साथ एक बार, इंडिविजुअल या एचयूएफ तभी टीडीएस डिडक्ट करेंगे जब प्रीवियस, प्रीवियस नहीं, प्रीवियस प्रीसीडिंग ईयर में turnover of business must exceed 1 crore और gross receipt from profession must exceed 50 lakhs and in the current year the payment must exceed prescribe limit. Clear है मालिक? यस, ओके। ये रेसिडेंट को पेमेंट करना है कमीशन या ब्रोकरेज एक्सीड्स, बेटा कमीशन के लिए लिमिट कितनी थी? 15,000 पर एनम, तो टीडीएस विल बी अड़सठ अड़सठ फाइव परसेंट। कमीशन पे भी 5% है, ब्रोकरेज पे भी 5% है, ठीक है, ये याद रखना।
Is that done? Okay. Now understand. सुनते हो? कर दूं इंटरलिंक? Don't you think commission या ब्रोकरेज जो ये अर्न कर रहा है, this will be taxable under the head of PGBP और IFOS? अरे सिर्फ IFOS नहीं बोल सकते, कमीशन किसी का रेगुलर बिजनेस भी तो हो सकता है, तो PGBP और IFOS। तो ये जो अर्न कर रहा है इसके लिए टैक्सेबल होगा PGBP या IFOS में। Specified person who is paying, इसके लिए तो ये एक्सपेंसेस है। Is expenses allowed while computing PGBP? Depends. If it is related to business, allowed, else क्या हो जाएगा बेटा? डिसअलाउ। और इसी के तहत no TDS on commission paid for personal purpose, क्योंकि समझ रहे हो, तो अगर ये पर्सनल पर्पस के लिए है तो टीडीएस नहीं आएगा। Yes, no TDS, no TDS on commission paid by BSNL, MTNL. इसको पूछा जाता है इंस्टीट्यूट द्वारा, इसलिए लिखाया हूं। बीएसएनएल और एमटीएनएल वाले जो कमीशन पे कर रहे हैं इस पे टीडीएस नहीं आता, ये सिर्फ पूछा जाता है इसलिए लिखा रहा हूं, नहीं तो कोई इतना रेलेवेंट पॉइंट नहीं है। बराबर है? बताओ, if commission is paid to employee तो वो कहां आना चाहिए? सैलरी का टीडीएस 192 के अंदर में या इस सेक्शन में? No TDS under section 194H, it will be covered under section 192. तो एम्प्लॉय को जो हम कमीशन पे कर रहे हैं वो यहां नहीं आता, वो 192 में जाता है। वो कहां जाता है बेटा? 192।
आहो, yes, thank you so much पूरे भारत से प्यार देने के लिए। It is the third time we have gone out of stock with the book, which will be refilled in 1 और 2 days. Till that time students और फ्यू पीपल आर रिक्वेस्टेड, प्लीज 15 रुपए वाले चिंदी धंधे मत करना। मतलब थोड़ा बड़ा सोच है ना, एटलीस्ट बेचना भी है ना तो 1500 में बेच, मतलब तेरी वैल्यू तो भी रख, <laughs> बराबर है क्या? तू अपनी वैल्यू मत गिरा, बराबर है कि नहीं? चलो सुनो, हाँ, हम्म, हम जब शेयर्स बाय करते हैं, हम कमीशन पे करते हैं, क्या उस पर टीडीएस आता है क्या? हम जब शेयर्स बाय करते हैं तो उस पर सिक्योरिटी पे कमीशन देते हैं, बोलो हाँ, तो उस पर टीडीएस आता है क्या? क्यों आता होगा ना, अरे पर कमीशन है ना वो। No TDS on transaction related to securities, but TDS is applicable on commodity transaction. TDS is applicable on, बोलो बेटा, कमोडिटी ट्रांजैक्शन। कमोडिटी ट्रांजैक्शन के ऊपर टीडीएस जरूर एप्लीकेबल हो जाएगा। यस और नो? अब इसमें आपको याद है एक कंसेप्ट था ब्रॉडकास्टिंग टेलीकास्टिंग से रिलेटेड, ब्रॉडकास्टिंग टेलीकास्टिंग। अब ये एक ऐसा पॉइंट है जो 194C और 194H में कॉमन है, ठीक है। अब ये लॉ क्या कहता है जरा ध्यान से सुनिए। अगर दो तरीके की चीजें होती है, इमेजिन कीजिए सोनी चैनल, दो तरीके की चीजें हो सकती है। एक, शो किसी और ने बनाया और सिर्फ सोनी पे ब्रॉडकास्ट टेलीकास्ट करने के लिए दे दिया, बराबर है। दूसरा हुआ सोनी ने ही अपना थीम बनाया और बाद में उसे ब्रॉडकास्ट टेलीकास्ट करवाया। Let me give an example. Salman Khan production ने कपिल शर्मा शो बनाया और उसे सोनी पे चलाया।
सोनी ने ही पैसा दिया, क्राइम पेट्रोल सतर्क और सावधान रहे और अपने ऊपर चलाया। अब यहाँ पे दो अलग-अलग चीजें हो गई। सिचुएशन नंबर 1, अगर content is produced as per the specification of broadcaster and telecaster, तो वहाँ पे टीडीएस 194 सी में आना चाहिए। Yes, so if content is produced, so मान लो जी टीवी ने अपना कोई ऐप बनाया, उल्लू नहीं बना रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, राइट, बालाजी टेलीफिल्म्स वालों ने अपना कोई ऐप बनाया, बराबर है, कंटेंट भी वही बताते हैं। So if the content is produced, और खैर जिसको ये नहीं समझा अभी आप बहुत पीछे हैं, as per, as per the specification by broadcaster oblique telecaster, इसमें टीडीएस कौन से सेक्शन में आएगा? 194C। Where acquire only broadcasting rights, will there be TDS? Yes, under section not known. Circular ने नहीं दिया, इतना गजब का सर्कुलर था, सर्कुलर ने ये तो बता दिया कि भैया अगर ब्रॉडकास्टर के स्पेसिफिकेशन से बनाया तो हम 194 सी में लेके जाएँगे, लेकिन दूसरे पार्ट में उसने लिखते वक्त सिर्फ ये लिख दिया there will be TDS but under which section, वो बताया ही नहीं। There will be TDS but under which section, ये एक्सप्लेन ही नहीं किया, सर्कुलर ही ऐसा है, बहुत हार्ड। बहुत बढ़िया बेटा। हाँ जी, ये, ये वाला केस हुआ तो आपने एग्जाम में लिख के आने का there will be TDS as per circular number 4 2016, खत्म। बट मैं आपको एक बात बताता हूँ, अंडरस्टैंड कीजिएगा, कोई भी मैटर जिसके ऊपर डिस्प्यूट है, शायद मैंने आपको पहले भी बताया है, कोई भी मैटर है जिसके ऊपर डिस्प्यूट है ना, खुद होके इंस्टीट्यूट उसमें जबरदस्ती क्वेश्चन नहीं पूछता। उसका बहुत स्पेसिफिक रीजन है, क्योंकि होगा क्या, वो पूछने पे मल्टीपल व्यूज अराइज हो जाएँगे और उन्हें फ्री मार्क्स देने पड़ेंगे। समझ में आ रही है बात? वो वैसे ही नहीं देते, आप इतना लिख के आते हैं, फ्री तो बहुत दूर की बात है। चलो 194H, जाओ शॉर्टकट, जाओ जल्दी बेटा शॉर्टकट में पहुँच गए। हम्म, पहुंचेगे बेटा? हाँ लिखो 194 एच कमीशन पंद्रह हजार पाँच परसेंट रिफर अहेड। यस और नो? हाँ जी भाई, चिगार, C H I G A R, 1 2 3 4 5, बचता सिर्फ क्या है बेटा? आर। 194 जी नहीं है, जे है, हम उसको चिगार लिख रहे हैं। Yes, next section, section is 194 R, बिल्कुल एग्जाम में आएगा, बिल्कुल एग्जाम में आएगा, मान के चलिएगा, बिल्कुल आएगा एग्जाम में। हम्म, amendment, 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 प्लीज ध्यान से सुनिए, पेन नीचे रख दीजिए, पूरा कंसेप्ट समझिए। अब एक पॉइंट है, अगर हम किसी भी तरीके का परक्विजिट देते हैं इन बिजनेस और प्रोफेशन, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को परक्विजिट दे 192, हम बिजनेस में परक्विजिट देने की बात कर रहे हैं। Now please clearly understand, 100% institute इसको इंक्लूसिव पॉइंट में ही पूछेगा। यस, आई होप अब आपको समझ गया कि भैया जो पढ़ना है इंक्लूसिव पढ़ना है। ठीक, सुन, देखिए क्या होता है, हर बिजनेस अपने जो एजेंट्स होते हैं इनको टारगेट अचीव करने के लिए कुछ मोटिवेशन देता है कि भैया तुम अगर ये कर लो तो हम तुमको ये ये देंगे। Let's give you an example. आपके घर पे अगर सीमेंट की इंडस्ट्री, साइकिल की एजेंसी या ऐसी कोई भी प्रोडक्ट की एजेंसी हो, तो वो आपको बोलते हैं इस साल आप इतना टारगेट अचीव करो, हम आपको you know, uh, Singapore, Thailand, other इनकी टिकट्स देंगे। तो ये तो बहुत फ्रीक्वेंटली आता है बिजनेस के अंदर में, ऐसा नो, बहुत फ्रीक्वेंटली आता है बिजनेस के अंदर में। ठीक उसी तरीके से अब जैसे एकत्वम है, एकत्वम के लेक्चर बहुत लोग सेल करते हैं। यस, जो ऑथराइज्ड डीलर है, बराबर है कि नहीं? अब जो ऑथराइज्ड डीलर है, ऑथराइज्ड डीलर को हम भी मोटिवेट करते होंगे, भैया पूरे इंडिया में हमारा लेक्चर बेच। वैसे जरूरत नहीं पड़ती, हमारा बच्चा ही हमारा ब्रांड एम्बेसडर है, जरूरत नहीं पड़ती भगवान की दया से जेन्युइनली, मतलब हमको बताना नहीं पड़ता वी आर नंबर वन। हाँ, मतलब ऐसा बताना नहीं पड़ता, बच्चा उतना कर देता है। और मैं तुम्हारे को एक बात बताऊँ क्या, मैं तुम्हारे को एक जेन्युइनली बात बताता हूँ, बी इट टीचिंग इंडस्ट्री और इन एनी इंडस्ट्री, अगर आप ईमानदारी से अपना हंड्रेड परसेंट दोगे ना, आपको कभी कमी नहीं पड़ने वाली, तुम्हारा कॉम्पिटिटर कोई भी हो, कितना भी हो, कैसा भी हो। देख, लोग हमेशा प्रोडक्ट और तेरी सर्विसेज को अप्रिशिएट करेंगे, यस और नो। अपने लिए खुशी की बात क्या है, अपने को एडवर्टीजमेंट का जरूरत नहीं पड़ता, अपना बच्चा ही बोल देता तेरे, तेरे को ये इधर लगाने का है, खत्म। तो ये जो कॉन्फिडेंस है ना, ये आप भी चल के आगे देंगे। क्यों? क्योंकि ये सर्विस इंडस्ट्री है और सर्विस इंडस्ट्री में सर्विस मैटर करता है। समझ में आ रही है बात? तो आप मुझे बताइए कि आपने क्या किया, आपने अपने एजेंट्स को बोला कि तू मेरा अगर लेट्स से फाइव लाख रुपीस का सेल कर देता है, मैं तुझे क्या करूंगा, एक ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीस का गोवा का पैकेज दूंगा, बराबर है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का गोवा का पैकेज दूंगा आईटीसी के अंदर में चार दिन का, इन टोटल वैल्यू बन गई वन लाख पर डे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का पैकेज मतलब एक लाख रुपए का, सॉरी मैंने चार लाख बोला शायद, एक लाख रुपए का मैं तेरे को ओवरऑल बेनिफिट दूंगा। मतलब अब सोच क्या किया एकत्वम ने अपने फ्रेंचाइज पार्टनर को, एकत्वम ने अपने फ्रेंचाइज पार्टनर को एक टारगेट दिया और ये टारगेट खत्म होने पे उनको एक टूर पैकेज दिया। क्या दिया बेटा? टूर पैकेज, जिसका फेयर मार्केट वैल्यू था one lakh rupees, twenty five rupees, twenty five thousand rupees per day के हिसाब से हमने चार दिन का पैकेज दिया, क्योंकि उसने सेल्स बहुत अच्छा किया इसके लिए, ठीक है। तो अब मेरी बात ध्यान से समझना, एकत्वम के लिए ये इनकम है या एक्सपेंडिचर है? Expenditure. Is that expenditure allowed as deduction while computing PGBP? Obviously yes, उनके लिए तो ये एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर है। Hello, is it in the nature of advertisement expenses? तो ये एक्सपेंसेस क्या होना चाहिए? Allow under section thirty seven while computing PGBP. समझ में आई बात? तो एकत्वम जब खर्चा कर रहा है, वो अपने एजेंट्स को दे रहा है। लेट्स से कुछ स्टूडेंट ही आगे चल के हमारे लिए क्या बन जाते हैं, एजेंट्स बन जाते हैं। वो बोलते भैया हम ही आपका प्रोडक्ट सेल करके दे देते हैं हमारे एरिया में। हम बोलते कोई बात नहीं, तू हमारे साथ ज्वाइन कर ले, बेच दे, कोई तकलीफ नहीं हमको उसमें भी। अब ये जो एजेंट्स को हम लोग कमीशन दे रहे हैं, this is an expenses for Ekatvam which is allowed as deduction. Clear है? अच्छा, अब एकत्वम के बाद तो ठीक है, व्हाट अबाउट फ्रेंचाइज पार्टनर? क्या फ्रेंचाइज पार्टनर को ये जो एक लाख रुपए का टूर पैकेज मिल रहा है, is it considered as income? Yes और नो? अब आप बोलोगे टीडीएस है मतलब यस तो बोलना ही पड़ता। यस, इफ यस तो कहां? Is it taxable in IFOS? Absolutely wrong. Section 28 PGBP, सेक्शन 28 पीजीबीपी में टैक्सेबल होता है, अभी से नहीं हमेशा से। पूछो कैसे? रुकिए, मैं मेरे एक रेगुलर बैच का एक बुक खोल रहा हूं, सेक्शन 28 देखते हैं उसमें। ये देखो, आपकी बुक में भी खैर ये देखने को मिल जाएगा। जब सेक्शन 28 पढ़ोगे, क्या पढ़ोगे बेटा? सेक्शन 28। तो सेक्शन 28 के अंदर में सिक्स्थ नंबर का आइटम पढ़ो मेरे साथ, any gift benefit perquisite arising due to business convertible into money और not, partly in cash और पार्टली इन काइंड। तो ये बिजनेस के लिए सेक्शन 28 में टैक्सेबल होता है, आईएफओएस में नहीं। ये इंस्टीट्यूट गलती करवाएगा, बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये कहाँ टैक्सेबल होगा बोल मेरा बच्चा? ये पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा। कौन से सेक्शन में? 28। अब सवाल उठा है कितना टैक्सेबल होगा, how much is taxable, how much, how much is taxable? जितना फेयर मार्केट वैल्यू है पूरा 1 लाख रुपए टैक्सेबल हो जाएगा। अब क्योंकि लेने वाले के हाथ में tax हो रहा है, देने वाले के ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई? टीडीएस अंडर सेक्शन 194 आर। तो ये हमेशा से प्रोविजन एग्जिस्ट करती थी, ऐसा नहीं है ये नया आया है, ये नया आया है। अब पूछो ये लाने की जरूरत क्यों पड़ी? पूछो ना क्यों? अरे ब्रो, लाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि ऐसे बहुत सारे बेनिफिट हर साल बिजनेस को मिलते थे, लेकिन बिजनेसमैन कभी इसको दिखाता ही नहीं था, वो इसको शो ही नहीं करता था। Let me, let me give you an example. मान लो ये लेट से दिल्ली का सेंटर हमारा हैंडल कर रहा है एकत्वम का। अब इसको हम लोग क्या कर देते थे, गोवा का 4 दिन का ट्रिप दे देते थे, लेकिन प्रॉब्लम ये होता था ये कभी भी अपने बुक्स में शो ही नहीं करता था, ये कभी भी अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में शो ही नहीं करता था। अब अगर टीडीएस कटा है मतलब झक मार के इसको वो इनकम को क्या करना पड़ेगा, शो करना पड़ेगा, नहीं तो लोग टिकट लेते थे, घूमने निकल जाते थे, विषय खत्म। समझ में आई बात? या कोई और गिफ्ट ले लेते थे, लेट से वो बोलता था मेरे को एक काम करो, मेरे को 1 लाख रुपए के डोमिनोज के वाउचर दे दो, मेरे को 1 लाख रुपए की क्या दे दो, डोमिनोज के वाउचर दे दो। हम क्या निकाल के दे देते वाउचर्स, आप अमेजोन का कैश कार्ड निकाल के दे दो हमारे को, राइट? आप हमारे को गिफ्ट कार्ड गिफ्ट कर दो, एच एन एम का, ज़ारा, लुई विटॉन, आप हमको गिफ्ट कार्ड दे दो। सी, बेनिफिट किसी भी तरीके से दिया जा सकता है, इस बात पे फोकस करना, ठीक? बेनिफिट किसी भी तरीके से दिया जा सकता है। जब मैं इसको ये बेनिफिट दे देता था, ये बंदा शो ही नहीं करता था अपनी इनकम बोल करके। टीडीएस का प्रोविजन लाना पड़ा ताकि लोग इस प्रोविजन का एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन कर पाए। समझ में आई बात? अब सवाल उठा, टीडीएस कब करना है? अरे पूछो ना कब करना है। अगर अमाउंट एक्सीड कर जाए 20,000 से, अगर अमाउंट क्या कर जाए बेटा, एक्सीड कर जाए 20,000 पर एनम से, तो टीडीएस होगा एट द रेट ऑफ, बोलो बेटा 10% on the value और बेनिफिट गिवन। बनाओ पूरा एस्पेक्ट समझा? हम्म, आएगा, लिख ही दो ना। आर है मतलब स्पेसिफाइड पर्सन तो था ही ना बेटा। हमने एग्जाम्पल लिख दिया एकत्वम, एकत्वम स्पेसिफाइड में आ जाएगा क्या? इस turnover of business exceeding 1 crore, assume exceeding 1 crore, बराबर है कि नहीं? अज्यूम, ये भी कौन होना चाहिए बेटा? Resident. So if paid to non resident, क्या मैं कह सकता हूँ टीडीएस अंडर सेक्शन 195 TDS is applicable whether convertible into money or not. TDS is applicable whether converted into money or not. बराबर है?
अब ध्यान से सुनिए, अब जो मैं आपसे कहने जा रहा हूं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है शायद इंस्टीट्यूट आपको इस लेवल पे टेस्ट कर सकता है, मतलब ये बहुत एक्सट्रीम लेवल है, ठीक है, पर मुझे लगता है ये टेस्ट कर सकता है, तो आपको हार्ड के लिए प्रिपेयर करके रख रहा हूं पहले से ही, ठीक है। ये लास्ट वाला पॉइंट अगर नहीं समझे तो ऑप्शन में छोड़ देना जो मैं अब बताने जा रहा हूं, बट अगर समझ जाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। क्या पीजीबीपी की इनकम सिर्फ सेक्शन 28 के तहत ही tax होती है? The answer is no. हमारे यहाँ डीम्ड पीजीबीपी भी आता है सेक्शन 41 के तहत। यस, अब ध्यान से समझिए, मान लीजिए जो सामने वाले की इनकम है वो सेक्शन 28 में टैक्सेबल नहीं है, but taxable as per section 41 है, क्या टीडीएस तब भी होगा? मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं 41 का भी, ताकि आपको और क्लैरिटी आए, ठीक। अब ध्यान से समझिएगा, विजय है, विजय को दर्शन खरे, दर्शन खरे विजय का कौन है? क्रेडिटर। 5 लाख रुपए कितने है बैलेंस। आपको तो पता है दोस्त का लिया हुआ उधार कभी वापस देना धर्म है क्या? ये अधर्म है, ये सुनो। तो मान लो डीके से विजय ने क्या किया, 5 पेटी ले लिया, अब वापस देने का तो अपना कुछ है ही नहीं। अब डीके ने मेरे को क्या बोला, भाई सुनना, एक काम कर, तू कितने पैसे दे सकता है? अपन ने तो पहले हाथ खड़े कर दिए, कुछ नहीं, नहीं नहीं कुछ तो दे दे यार, मेरी बात सुन, एक काम कर, तू 10% भी दे देगा तो मैं खुश हूं। मैंने बोला पक्का? तो बोले हाँ, तू 10% दे दे और तेरे 5 लाख का लोन माफ। मैंने क्या किया, 50,000 पे कर दिया। अब सुन, विजय को बेनिफिट कितना मिला? बेनिफिट टू विजय कितना मिला? 4,50,000, बराबर है। इस 4,50,000 में क्या ये टैक्सेबल है विजय को? Answer is yes, section 41(1। इसको कहा जाता है रेमिशन ऑफ ट्रेडिंग लाइबिलिटी। क्या कहा जाता है बेटा? Remission of trading liability. अगर आपको ट्रेडिंग की कोई लाइबिलिटी पे करनी है और उसमें आपको कोई कंसेशन मिल जाए तो ये जो बेनिफिट आपको मिला है इसे परक्विजिट माना जाता है बिजनेस का और डीम्ड इनकम बोल करके tax की जाती है अंडर सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 के अंदर में, बराबर है। अब अगर आप ऊपर का एग्जांपल देखेंगे, यहां सेक्शन 28 के तहत टैक्सेबिलिटी की, पर यह भी तो एक बेनिफिट या परक्विजिट है जो बिजनेस में अराइज हुआ, क्योंकि हम अगर देखेंगे, हम अगर देखेंगे तो सेक्शन क्लियर लिखता है बेनिफिट और परक्विजिट।
इन बिजनेस और प्रोफेशन। ये इसकी हेडिंग है, पूरी हेडिंग अपने नोट्स में भी यही लिखा हुआ है, बेनिफिट और परक्विजिट इन बिजनेस और प्रोफेशन। अब डोंट यू थिंक विजय को साढ़े चार लाख रुपए का बेनिफिट हुआ है? यस। अरे आपको समझा क्या पूरा का पूरा? वापस से सुनो, वो मैंने क्या कहा, बहुत डीप कॉन्सेप्ट है, बहुत डीप कॉन्सेप्ट है। मैं जनरली फाइनल लेवल पे रेगुलर बैच में ये पढ़ाता हूँ, पर मैं समझता हूँ कि शायद इंस्टीट्यूट आपको इस लेवल तक के भी टेस्ट कर सकता है, तो मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो डीके है, क्रेडिटर है, बराबर है, विजय को उसके पैसे देने हैं, उससे कुछ प्रोडक्ट बाय किए थे। अब क्योंकि उसने कुछ प्रोडक्ट बाय किए थे, पांच लाख का बैलेंस था, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट में मेरे क्रेडिटर ने मेरे को बोला कि एक काम कर विजय, तू पचास हजार ही दे in full and final settlement. मैंने बोला ठीक है। अब साढ़े चार लाख रुपए विजय को बेनिफिट इन बिजनेस मिल गया क्योंकि उसके क्रेडिटर कम हो गए, यस और नो। अब ये साढ़े चार लाख रुपए सेक्शन ट्वेंटी एट में टैक्सेबल है क्या? नहीं। पर क्या ये पीजीबीपी में टैक्सेबल है क्या? Yes. So this four lakh fifty thousand, this four lakh fifty thousand, these four lakh fifty thousand is not taxable under section twenty-eight, but taxable under section forty-one under the head of PGBP. So my question is, my question is, is TDS applicable under section 194R? My question is, is TDS applicable under section 194R? The answer is yes, as per circular number 12 2022. वो कहते हैं अगर कोई बेनिफिट आ रहा है बिजनेस या प्रोफेशन में, भले ही ट्वेंटी एट में टैक्सेबल नहीं है, पर under the head of PGBP अगर ये टैक्सेबल है तो वन नाइंटी फोर आर के तहत टीडीएस होना चाहिए, भले ही वो सेक्शन ट्वेंटी एट में टैक्सेबल ना होके फोर्टी वन में टैक्स हो रहा है, पर है तो पीजीबीपी में ही benefit. TDS has to be there, TDS has to be there. Sir अब यहां पे टीडीएस की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर आएगी? मेरे को तो बेनिफिट मिल रहा है, बेनिफिट दे कौन रहा है? डीके। तो टीडीएस की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर? डीके। सर फिर वो डीके तो ये बोल सकता है ना, उल्टा मेरा तो लॉस हो रहा है, मैं काय को भरूं? मत, बेनिफिट भी मत देना, बेनिफिट भी मत दे, बैड डेब्ट्स क्लेम कर सेक्शन थर्टी एट में, थर्टी सिक्स में, bad debts is allowed as deduction, पूरा बैड डेब्ट्स डाल दे, काय को बेनिफिट दे रहा? पर अगर बेनिफिट दिया डीके, अरे डीके, ओ डीके बेनिफिट दिया तो मैं कहूंगा वाओ, पर तू नहीं ना, तू बोलेगा टीडीएस करना पड़ेगा। तो उससे बेटर क्या है, डीके बेनिफिट मत दे, तू बैड डेब्ट्स क्लेम कर ले, पूरा थर्टी सिक्स का डिडक्शन ले तू। Bad debts in business is allowed as deduction section thirty six. DK provision for bad debts मत डालना, that is not allowed. Actual bad debts is allowed as deduction. कुछ याद आया क्या? Provision for bad debts is not allowed as deduction.
वो बहुत भारी कॉन्सेप्ट था ना ये, मजेदार कॉन्सेप्ट था, लिखो जल्दी से। हम्म, पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है यार, ऑर्गेनाइजेशन जरूरी नहीं है। बैड डेब्ट्स तब क्लेम हो सकता है जब आप उसको एक्चुअली राइट ऑफ कर दो, पर बाद में अगर बैड डेब्ट्स कभी रिकवर हो गया विजय के पास से तब तो इनकम माननी पड़ेगी ना। तो इट डिपेंड्स। 41(4 के तहत बैड डेब्ट्स रिकवर इज इनकम। हाँ जी, 450 द अमाउंट ऑफ बेनिफिट गिवन। हाँ, टीडीएस फिर दर्शन को एक्स्ट्रा भरना पड़ेगा खुद के जेब से। इसीलिए तो मैंने बोला बेटा वो मत कर, तू सीधा बैड डेब्ट्स ही क्लेम कर दे। मेरे से 50,000 मांगना उसके लिए नुकसान है, या तो पूरे 5 मांग या तो पूरा जीरो कर दे। साल का से यस। सर एक बात बताऊं क्या, एक सवाल पूछूं आप सबसे, थोड़ा सा डीप है, चलेगा क्या? Is sales discount, cash discount, rebates given in business, don't you think they are also benefit in the nature of business? Will there be TDS under 194R? क्यों भाई आपने कहा नहीं, हाँ, आपने क्या कहा? एनी काइंड ऑफ बेनिफिट और perquisite arising out of business और profession which is exceeding rupees 20,000 is subject to TDS under 194। आपने बोला, बोला। अब सेल्स डिस्काउंट, कैश डिस्काउंट 20,000 के ऊपर है, विल देयर बी टीडीएस? क्यों? बेनिफिट तो मिला बिजनेस को। Are these called as benefit? Yes, but will there be TDS? No, क्योंकि इससे सेलर को डिफिकल्टी अराइज हो जाती थी। To remove the difficulty, are these benefit? Yes, these are benefits, क्योंकि आपको वो चीज सस्ते में मिल रही है तो दीज आर बेनिफिट्स। बट क्योंकि इससे बहुत ज्यादा taxation एस्पेक्ट्स बढ़ जाता, सीबीडीटी ने सर्कुलर के तहत कहा नहीं लेंगे, right? So no TDS on sales discount, cash discount Rebate allowed to, बोल बेटा, कस्टमर। बराबर है। हाँ, सुनो ना, सुनो, सुनिए ना, इसमें बहुत बाकी है। और मैं क्या बोल रहा हूं आपको, मैं इतना लंबा डिस्कशन इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस पे आपको कंफर्म क्वेश्चन मिलेगा फास्ट ट्रैक में आके, बाद में थैंक यू लिखना। सुनना, सुनते जाओ। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है। सावन को पानी, ठीक है, and so on and so forth. Social media influencers को कई कंपनी अपने प्रोडक्ट देती है। तो मान लीजिए कोई एक्स कंपनी ने अपना कोई प्रोडक्ट यूज करने के लिए सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को दिया। अब जाहिर सी बात है उसको रील या प्रोडक्ट के, अ, व्लॉग्स बनाने के लिए पैसे भी दिए जाएंगे, यस और नो। अब ये प्रोडक्ट उसके पास दे दिए जाते हैं। Is it a benefit और perquisite arising out of business या profession? Let me give you an example. मान लीजिए ये उष्ट सफरचंद नया लॉन्च हुआ, एप्पल 16 17 व्हाटएवर, ये टेक्निकल गुरुजी को दे दिया, बराबर है, बोला कि आप इसका रिव्यू करो, अनबॉक्सिंग करो। उन्होंने निकाला, अनबॉक्सिंग कर दिया, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब ये फ़ोन उनके पास ही है, जाहिर सी बात है मांगेंगे थोड़ी न वापस, मांग भी सकते हैं। दो सिचुएशन पॉसिबल है, यस, एक सिर्फ रिव्यू करने के लिए दिया, दूसरा पर अब जब इतने बड़े इन्फ्लुएंसर को दे रहे हो तो जनरली उससे मांगते नहीं, उसको दे ही देते हैं। समझ में आ रही है क्या बात? इमेजिन, इमेजिन शाहरुख खान ने ओप्पो का एडवर्टीजमेंट किया, ओप्पो का फोन शाहरुख खान को दिया कि आप प्लीज एक बार छोटा सा अनबॉक्सिंग वीडियो बना दो, या फॉर दैट मैटर, ये सब बहुत छोटे स्टार हो गए, और ही थोड़ा रेलेवेंट लगेगा ना आपको, ठीक है, औरी को दिया, right, you know, you know he is a liver, he is an influencer, right. अच्छा वो, वो सीए नहीं करते, नहीं तो वो बोलते आई एम अ अटेम्प्टर, नहीं तो वो अटेम्प्टर भी बोल देते हैं अपने आप को। खैर छोड़ो, द कंसेप्ट इज कि उनको ये दिया अनबॉक्सिंग करने के लिए। अब देखिए जनरली क्या होता है, कंपनी प्रमोशन करने के लिए कई बार ये जो प्रोडक्ट्स देती है, ये यूज करने के लिए देती है, आपको लगता है लिटरली वो वापस मांगते हैं, मांग भी सकते हैं, नहीं भी मांग सकते। ऐसी दो सिचुएशन पॉसिबल होती है। सिचुएशन नंबर वन, मान करके चल लीजिए कि अगर उन्होंने ये प्रोडक्ट वापस मांगा ही नहीं, is it a benefit arising out of business और profession? If the value exceed 20,000, will there be TDS? सोचो सोचो, will there be TDS? नहीं, कंपनी के लिए तो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर ही है, जिसको मिल रहा है उसके लिए ये टैक्सेबल है क्या? पॉइंट नंबर पहला। और अगर टैक्सेबल है तो टीडीएस भी होना चाहिए। बोले जल्दी क्या करना है? सर मैं दूँगा तो मांग लूँगा। रिसेंटली आपका दिल टूटा लगता है, रिसेंटली ऐसा लगता है कि 14 फरवरी को दिल टूटा है, जो कुछ दिया सब वापस दे। तो चल दो जल्दी से बताओ क्या होगा, बोलो रे भाई जल्दी से क्या होगा। चलो लिखो तुम, goods given to social media influencer, social media influencer, if not returned, returned, if they are returned no TDS, if not returned yes TDS under section 194R. भारी कॉन्सेप्ट ना। फॉर एग्जाम्पल एकत्वम given the product to Ori, वो क्या ही करेंगे हमारे प्रोडक्ट का, उनने रिटर्न कर दिया, no TDS. Is this done? Say yes और नो।
हम्म, और एक डीप पॉइंट पे लेके जाऊं क्या? सपोज, चलो एक और डीप पॉइंट है, पर समझना, ये बहुत ही प्यारा पॉइंट है, पर ये 194R प्लस डेप्रीसिएशन कंसेप्ट है। मतलब ये 194R प्लस डेप्रीसिएशन कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, ठीक है। लेट्स से एक डीलर था, एक डीलर था BMW, लेट्स से, एक मिनट रुको, हाँ, लेट्स से BMW कंपनी थी। BMW कंपनी ने अपने डीलर बावरिया मोटर्स, बावरिया मोटर्स को कार दे दी। ये कार दिख रही है, कार नहीं है, कार नहीं दिख रही तुमको? Assume this is car, assume this is car. तो लेट्स से BMW कंपनी ने बावर मो-, बावरिया मोटर को एक कार दे दी, बराबर है। जनरली कंपनीज ऐसा करती है ताकि वो अपने शोरूम्स में रख ले, बराबर है। Is this taxable under section 28? The answer is yes. इनके लिए क्या ये एक्सपेंसेस अलाउड है? Answer is yes. अब बावरिया मोटर्स ने क्या किया? बावरिया मोटर्स ने इसे यूज किया in business. Can they claim depreciation? Can they claim depreciation? जल्दी से बताइए, यस और नो? यस और नो? जल्दी से बोलो, यस और no? And answer is yes. If yes, what is actual cost under section 43(1)? Fair market value taxed under section 28. Depreciation मिलेगा? यस। डेप्रीसिएशन पर्पस के लिए एक्चुअल कॉस्ट क्या मानी जाएगी? जो तुमने tax करी वो। तो ऐसा कुछ पूछा जा सकता है इंटरमिक्स इंटरलिंक करके। सब चीज के लिए रेडी रहो।
और सर इतना पढ़ने के बाद आया ही नहीं तो नॉलेज वेस्ट तो नहीं होगा ना, है ना? मैं हमेशा ऐसा कहता हूँ और हर बैच में ऐसा कहता हूँ, सीए का फेल हुआ बच्चा भी ना बहुत प्रोडक्टिव है, बहुत प्रोडक्टिव है। वो इतना काम कर सकता है किसी भी जगह का, चाहे वो ऑफिस का हो, नॉन ऑफिशियल वर्क हो, कंपनी का हो, ये बहुत, क्योंकि उसने इतना कंटेंट पढ़ चुका होता है। हाँ सच्ची, वो बहुत प्रोडक्टिव हो जाता, एटलीस्ट सिंसियर तो हो ही जाता। ऐसा नो, अपने लाइफ को लेके वो सिंसियर तो हो ही जाता, नहीं तो एक आध अटेम्प्ट उसको बना ही देता सिंसियर कि पढ़ ले साले। फाउंडेशन तक के जो निब्बा निब्बी होते हैं, अभी तुम ऐसा फाउंडेशन के निब्बा निब्बी को देखते होंगे तुम क्या बोलते हैं, जी ले साले जिंदगी है तेरी। फाइनल वाले भी तुमको देख के यही बोलते हैं, और सीए वाले फाइनल वालों को देख के यही बोलते हैं, साले तेरा जीवन है अच्छा है, अभी स्टूडेंट ही है तो ऐश कर ले। क्योंकि पता है तुमको रियल स्ट्रगल जो चालू होता है ना वो डिग्री के बाद चालू होता है, डिग्री तक नहीं होता। स्टूडेंट जब तक आप होते हो ना आपको ऐसा लगता है कि भैया रियल स्ट्रगल यही है, एक बार बन गए फिर तो बस काम खत्म। नहीं, पूछो कैसे, छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। जब हम पढ़ रहे थे तब हमने एक्साइज वैट सर्विस टैक्स पढ़ा था, अब जीएसटी आ गया, पढ़ाई खत्म हुई क्या? नहीं, सिर्फ अटेम्प्ट नहीं लगते अब। अब हमारी कुछ भी गलती होती है उसमें क्लाइंट सफर करता है, बस इतना ही है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं। पढ़ना तो उतना ही पढ़ रहा है आज भी। चलो डन है बच्चे, ओके। हम्म, is 194 R done? Yes, that's it. Next section पे चलते हैं बच्चे। C H I J A R पूरा कंप्लीट हो गया क्या ब्रो? ठीक है, शॉर्टकट में जाओ, शॉर्टकट में जा। नहीं नहीं, आज तेरे को भले ही आलस हो रहा होगा पर जा, वो लास्ट दिन के लिए तेरे लिए बहुत बेनिफिशियल है। बोल ब्रो क्या लिखेगा? बेनिफिट और perquisite arising out of business और profession, arising out of business और प्रोफेशन। 20,000 परसेंटेज बोल बेटा, 10, आगे लिख दे रेफर अहेड।
हम्म, चलो नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं हम लोग। हम लोग लगभग लगभग अपना टीडीएस जो है ये ऑलमोस्ट कल हमारा टीडीएस खत्म हो जाएगा। टीडीएस टीसीएस कल लगभग लगभग हमारा पूरा खत्म हो जाएगा। मतलब देयर बाय हम बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स खत्म कर रहे होंगे। यस और नो? कल क्योंकि हम दो बड़े टॉपिक ले चुके हैं, कल हम लोग और दो छोटे टॉपिक लेकर के खत्म कर देंगे। यस, ताकि क्या होगा, आपका आगे का पोर्शन बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाए। चलो बढ़ते हैं आगे। सेक्शन 194 एम, अभी अभी हमने सी में देखा, एच में देखा और जे में देखा कि पर्सनल पेमेंट्स वहां पे कवर होते नहीं। यस, पर्सनल पेमेंट्स अगर इंडिविजुअल या एचयूएफ पे कर रहे हैं रेसिडेंट को, yes, of sum not covered under section 194C, 194J, 194H, और ये एक्सीड कर रहा है कितना बेटा, 50 लाख। अगर ये एक्सीड कर रहा है बेटा कितना, 50 lakh, TDS will be at the rate of 5%। Is that done बच्चे? तो मान लीजिए आप कोई वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे हैं, आप कोई प्रोफेशनल पेमेंट पे कर रहे हैं, आप कोई कमीशन पे कर रहे हैं, और ये कितने से ऊपर जा रहा है बेटा, 50 लाख रुपीस के ऊपर जा रहा है, तो आपको टीडीएस करना पड़ेगा एट द रेट ऑफ 5%। जाओ जाके शॉर्टकट में लिख दो, exam point of view not so important. अच्छा, इसमें बस एक चीज लिखना, स्टॉप। अब ऐसे तो बहुत सारे पेमेंट हो सकते हैं, इसका एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं आपको, चीजें क्लियर हो जाएगी। मान लो विजय ने केटरर्स को पेमेंट किया, ये अगर एजीएम कंडक्ट करने के लिए होता तो 194 सी में कवर होता, क्योंकि ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में आ जाता। ये अगर सिस्टर के मैरिज के लिए दिया, ये 194 एम में आ जाएगा। समझ में आई बात? एक दूसरी बात, अब सुन, ऐसे तो बहुत सारे लोग हो सकते हैं ना जो पर्सनल पेमेंट्स करे।
एक खादी पेमेंट के लिए वो टैन लेते बैठेंगे क्या बेटा? तो 194 एम में टीडीएस करने के लिए टैन की जरूरत नहीं है, नो टैन रिक्वायर्ड। टैन की शुरुआत पे पहुंचो, टैन की शुरुआत पे पहुंचो, पहुँच गए फर्स्ट पेज पे। आई गेस वहाँ पे 3 कॉलम तो हम फिल कर चुके हैं, एम और एस बाकी है ना, हाँ तो हमने 2 फिल किया है फिर शायद, ठीक है। तीसरा एम भी फिल करो, पर्सनल पेमेंट्स, एम भी फिल करो उसमें पर्सनल पेमेंट्स। आहो चलो जी नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर चल रहे हैं, 194N, सेक्शन 194N, 194N किसके ऊपर डील करता है? एनीवन? कैश विड्रॉल, खुद का पैसा बैंक से निकालो, टीडीएस आएगा। प्रॉब्लम ये है, ये टीडीएस तब आता है अकाउंट ट्रांसफर करने पे या कैश विड्रॉ करने पे। सरकार ने ऐसा प्रोविजन बनाया क्यों होगा तुम्हारे हिसाब से? कैश निकलेगा तो मार्केट में घूमेगा, सरकार चाहती नहीं है ऐसा हो, तो पहला जो कैश विड्रॉ कर रहे हैं उन्हीं पे रोक लगाना चाहती है सरकार। समझ में आ रही बात? पर इस सेक्शन को रियल लाइफ में बहुत इजीली अवॉइड किया जाता है। मान लो एक अकाउंट से, मतलब आपको अभी लिमिट पता है या नहीं पता है? लिमिट पता है या नहीं पता है? कितने लाख रुपए से ऊपर विड्रॉ करने पे टीडीएस आता है? जनरली 1 करोड़, और फिर वो रिटर्न वगैरह नहीं भरा है तो 20 लाख से चालू होता है। इसमें एक amendment आया है कि अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो उसके केस में यू नो जो लिमिट है वो 3 करोड़ किया गया है, amendment है। अब ध्यान से सुनना, लोग इस सेक्शन को अवॉइड कैसे कर रहे हैं। मान लीजिए 1 करोड़ रुपए के ऊपर किसी अकाउंट से विड्रॉ हो कैश में तो टीडीएस आता है। लोग क्या करते, इस अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर करते, वहाँ से विड्रॉल मार देते हैं। तो ये सेक्शन एज ऑफ नाउ बहुत इजीली अवॉइड हो रहा है, बहुत ही ईजी है, यस और नो, इसको अवॉइड करना। और दूसरी बात, मैक्सिमम आज taxation प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए कोई भी बिजनेस में से कैश विड्रॉ इतना ज़्यादा लेवल पे करता नहीं। हालाँकि ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि इम्पॉसिबल होता होगा, लगता भी है। जनरली बिल्डर लॉबीज को बहुत ज़्यादा कैश लगता है एक साल के अंदर में, एक एक प्रोजेक्ट सौ सौ करोड़ पे चल जाते पुणे में तो।
ऐसा नो, एक फ्लैट डेढ़ डेढ़ दो दो करोड़ का जाता है, तो मतलब यू नो अस्सी सौ फ्लैट की स्कीम रहेगी तो आराम से सौ करोड़ के ऊपर का प्रोजेक्ट चल जाता। तो ऐसे केस में कैश विड्रॉल लगता है, क्योंकि लेबर जो आते हैं उनको कैश में पेमेंट्स करने पड़ते हैं, तो उसके केस में टीडीएस होता ही है। यस और नो। तो कुछ बिजनेस जो बड़े बिजनेस हैं, बहुत बड़े लेवल पे पहुँच चुके हैं, वो दिमाग नहीं लगाते ये एक दो परसेंट पे, टीडीएस कट रहा है कटने दे, कोई तकलीफ नहीं है, बैंक ही काट रहा है ना कटने दे। वैसे भी जो टीडीएस, देखिए टीडीएस कटना कभी भी आपके लिए हानिकारक है ही नहीं, क्योंकि आपको तो क्या मिल रहा है, क्रेडिट। आप ऐसे टैक्स पे करो या पहले पे कर दो, बस आपका वर्किंग कैपिटल ब्लॉक हो जाता। बात समझना, टीडीएस सिर्फ एक हार्म क्रिएट करता है कि आपका वर्किंग कैपिटल को वो ब्लॉक कर देता, क्योंकि उतने टाइम वो पैसा आप किसके पास है, सरकार के पास। समझ में आ रही है बात? सो अब कैश विड्रॉल, अब क्या बेटा कैश विड्रॉल बोलो कौन करेगा सर, बैंक, कोऑपरेटिव या फिर पोस्ट ऑफिस। जब भी क्या देते रहे बेटा, कैश विड्रॉल देते रहे एनी पर्सन को, बराबर है, exceeding rupees 1 crore, TDS will be at the rate of, बोलो बेटा, 2%। amendment लिखिए, where recipient is cooperative society, limit is 3 crore, Finance Act 2023. If payee has not filed ROI for last 3 years, 2% on sum exceeding 20 lakh up to rupees 1 crore, 3 crore for cooperative, 5% on sum exceeding, बोलो बेटा, 1 crore, 3 crore for cooperative. समझ में आया क्या amendment?
जहाँ लेने वाले रिसिपिएंट कोऑपरेटिव सोसाइटी है। कोऑपरेटिव सोसाइटी अपना पैसा बैंक में रखती है, तो कोऑपरेटिव सोसाइटी अगर कैश विड्रॉ कर रही है तो उनके लिए लिमिट 1 करोड़ नहीं 3 करोड़ है। साल भर की लिमिट है बेटा, साल भर की लिमिट है। Is that done? चलो ध्यान से सुनना। अच्छा, तो टीडीएस लगता किस पे है? टीडीएस लगता किस पे है? जैसे 1 करोड़ 50 लाख विड्रॉ किया तो टीडीएस 1 करोड़ 50 लाख पे या सिर्फ 50 लाख पे? डिफरेंस पे, याद है ना? हाँ, नहीं फिर भी लिखो तुम, TDS on the sum exceeding the limit. For example 1.5 CR withdraw, TDS on 0.50 lakh या सीधा सीधा 50 लाख, उसमें भी सब बोलेंगे 0.50 लाख ऐसा क्यों लिखा, बराबर है। तो ये साल भर में अगर आप 1 करोड़ से ज्यादा का विड्रॉ कर रहे हैं तो TDS will be on the sum exceeding 1 crore, ठीक है। हालाँकि नो टीडीएस ऑन विड्रॉल बाय, आपको जो क्वेश्चन आता है वो इस पे आता है, आपको जो क्वेश्चन फ्रेम होता है इस पे, ऊपर वाले प्रोविजन पे कुछ नहीं पूछते, इस पे पूछते। अगर विड्रॉल किसके द्वारा हुआ है? गवर्नमेंट। अगर विड्रॉल किसके द्वारा हुआ है? गवर्नमेंट। एनी अदर बैंक और पोस्ट ऑफिस और कोऑपरेटिव, एनी बिजनेस करस्पॉन्डेंट फोर्थ, बोलो ना, कुछ तो याद कर लो। Any white label ATM operator. Five, CRAs. Anyone CRA? Sir अपने को तो KIA पता है, अपने को किया पता है, CRA नहीं पता। What is CRA? Cash replenishment agency and franchise agent of white label ATM operator. W L A T M O S, Voldemorts. Hmm, commission agent operating under, याद है क्या? APMC. Sir APMC market yard, agriculture produce market committee. हम्म, एक और है, याद है क्या? Authorised dealer and its franchise agent और sub agent and full fledge money changer, याद है? If maintain separate bank account, if maintain separate bank account. तो इतने लोग अगर कैश विड्रॉ कर रहे हैं, टीडीएस विल बी देयर। आहो से यस, खत्म। सिर्फ 5 मिनट एक्स्ट्रा लूँगा। पहले इसमें जाओ, शॉर्टकट में जाओ, 194 एन लिखो।
194 एन कैश विड्रॉ 1 करोड़, 1 करोड़ कितना परसेंट बेटा? 2%। साले का सुनो ना, टीडीएस में सिर्फ इधर देखो, टीडीएस में ही कितने सेक्शन हो गए? 194C, 194H, 194J, 194R, 194M, 194N, 194, 194K। 5, 10, 15, 20, 25, लगभग 30 सेक्शन ऑफ टीडीएस पे आ रहे हैं हम लोग। लगभग लगभग 30 सेक्शन ऑफ टीडीएस पे आ रहे हैं हम लोग। मेरे को फिर भी ऐसा लग रहा है 194 अब तक ओ डिस्कस नहीं किया ना हमने। हम्म। सी एच आई इधर आ गया था शायद, हाँ, C H I J A R. लो जी, लगभग लगभग 30 सेक्शन टीडीएस के हम लोग खत्म करने के लिए आ रहे हैं। कल का टास्क समझ लीजिए और आज का होमवर्क समझ लीजिए। आज का आप सभी लोगों का होमवर्क होगा कि यहाँ तक के जितने प्रॉब्लम हुए हैं प्लीज क्वेश्चनर में जाइए और क्वेश्चनर में जाकर के इसके सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिए पहले ही, ठीक है। दूसरी बात, मॉड्यूल भी उठाइए, मॉड्यूल के भी सारे क्वेश्चन इसके ऊपर सॉल्व कर लीजिए। और सॉल्व कैसे करना है सर? लिख के, लिख के आप लोग सॉल्व कीजिए। समय लगेगा पर अगर प्रैक्टिस हो गई तो आपका टाइम एग्जाम में बच जाएगा, बराबर है कि नहीं? कोई कितना भी रोकने की कोशिश करे बीच में, आपका समय बड़ा इंपॉर्टेंट, आपका समय इंपॉर्टेंट है और रुक जाएगा। तो बताइए, दर्शन, दर्शन सर ने बैड डेब्ट्स क्लेम करना चाहिए या कमीशन दे देना चाहिए? बैड डेब्ट्स क्लेम कर लेना चाहिए, बराबर है कि नहीं है? चलो बाय बोलो बच्चों।